लोग रेहड़ी पटरी वाले हैं, आग जला के ही जीवन चलता है।
बहुत ठंड पड़ रही साहब, इतना चार चार कंबल ओढ़ता तो भी ठंड दूर नहीं हो रहा है।
दिल्ली में इतनी ज़्यादा ठंडें बढ़ गई हैं कि ये हाथ वाथ उठ नहीं रहे हैं।
काफ़ी परेशानी का सबब बन गया है दिल्ली की ठंड।
दिल्ली में कड़ाके की ठंड पड़नी शुरू हो चुकी है, शीतलहर भी चल रही है। ऐसे में दिल्ली वासी जो है वो ठंड से बेहद ही परेशान हैं। ऐसे में अलाव जलाकर अपनी समस्या से निजात पा रहे हैं और ठंड से बचाव के उपाय ढूंढ रहे हैं। ऐसे में जो लोग यहाँ पर, अ, अलाव में आग सेक रहे थे उनसे बातचीत करेंगे। कितनी ठंड पड़ रही है दिल्ली में?
ठंड तो बहुत पड़ रही है दिल्ली में, बहुत ठंड पड़ रही है।
अच्छा, नगर निगम जो अलाव की व्यवस्था करती है तो ये खुद से आग क्यों जलानी पड़ रही है? नगर निगम नहीं दे रही है क्या आग की व्यवस्था?
अब क्या करूं, ठंड में मरे मरे कहाँ मरूं क्या?
क्या काम करते हो?
ये पानी लगाते हैं।
नींबू पानी की रेड़ी लगा?
हाँ हाँ, नींबू पानी।
ऐसे में ठंड में कैसे बचाव कर रहे हो?
आग से।
आग से। अच्छा, आप क्या काम करते हैं?
दुकान लगाते हैं पर।
दुकान लगाते हैं। ऐसे में आग की व्यवस्था खुद से कर रहे हैं, अलाव खुद जला रहे हैं। नगर निगम नहीं व्यवस्था दे रहा है?
नहीं दे।
नहीं दे रहा है। तो ऐसे में नगर निगम की खामी मान सकते हैं?
हाँ, मान
तो क्या लग रहा है, केजरीवाल सरकार दिल्ली के विकास के लिए आई है, तो क्या लग रहा है इस बार दिल्ली की जनता का विकास होगा?
मुश्किल ही है।
मेरी बात सुनिए साहब जी, अब क्या करें, गरीबी जीवन है। हाँ, कम्बल उम्बल कहीं मिल नहीं रहा है, आग जला करके अपना कैसे भी काम चला रहे हैं साहब।
कितनी ठंड पड़ रही है दिल्ली में?
बहुत ठंड पड़ रही साहब, इतना चार चार कंबल ओढ़ता तो भी ठंड दूर नहीं हो रहा है।
अच्छा, तो अभी तो आप घर में हो ही नहीं, बाहर बैठे हुए हो, वो भी नंगे पैर।
अब क्या करें साहब बताइए, चप्पल जूता भी नहीं मिलता है यहाँ पे, चोरी हो जाता सब कुछ।
दिल्ली में इतनी ज़्यादा ठंडें बढ़ गई हैं कि ये हाथ वाथ उठ नहीं रहे हैं। सुबह तो मुझे लग रहा है माइनस में पहुंचने वाला होगा यहाँ का टेम्परेचर। इतनी ठंड है कि यहाँ पे एक तो अलाव जलाने की सुविधा भी नहीं है और जो जला भी रहे हैं यहाँ के नागरिक बहुत परेशान हैं ठंड से। हम लोग जो छात्र हैं यहाँ के दिल्ली यूनिवर्सिटी के, फिर भी हम लोगों को ठंड से जूझना पड़ रहा है यहाँ पे।
कहाँ रेलवे स्टेशन पे हैं, तो यहाँ किस काम से आए?
रेलवे स्टेशन पे अभी तो हम लोग आए थे, हम लोगों का मेट्रो है, हम लोगों को लक्ष्मी नगर जाना है यहाँ से, तो मेट्रो यहाँ से लेंगे। लेकिन हम लोगों की नाइट क्लास है, तो नाइट क्लास में तो और ठंडी पड़ रही है। जब अभी इतनी ठंड पड़ रही है तो आठ बजे जब क्लास ओवर होगी तब कितनी ठंडी होगी।
तो कैसे बचाव होगा? अभी तो अलाव मिल गया है, लेकिन जगहों पर जहां अलाव होने चाहिए एक्चुअल में, नगर निगम जहां अलाव जलाना चाहिए उनको, वहां नहीं मिल रहे हैं।
हाँ, तो बहुत सारे लोग, मैं जहाँ पर रह रहा हूँ वहाँ पे भी लोग इस दिक्कत का सामना करते हैं, उनको काफ़ी प्रॉब्लम होती है। अभी आज तो मुझे मिल गई है, मैं सौभाग्यशाली महसूस कर रहा हूँ कि दिल्ली जैसी जगहों में भी अलाव कहीं अलाव से हाथ सेकने का मौका मिला मुझे। मैं यही चाहूँगा कि मतलब और बाकी लोगों को भी, बाकी लोग भी चाहते हैं कि उन्हें ठंड से राहत मिले और इसके लिए कई उपाय किए भी जा सकते हैं। जैसे मान नगर निगम के द्वारा मतलब कुछ ऐसी व्यवस्था की जाए जिससे लोगों को ठंड से राहत।
अच्छा, तो क्या लग रहा है नगर निगम काम नहीं कर रहा है? ठंड से बचाव के लिए कोई सुविधा नहीं दे रहा है?
नहीं है, लेकिन फिर भी मुझे लग रहा है कि इसमें कुछ सुधार हो सकता है और आगे चल के।
और सुधार हो सकते हैं।
हाँ कि।
अच्छा, भाई साहब से जानेंगे, आग के सामने खड़े हैं लेकिन आंसू आ रहे हैं धुएं से, धुआं रुला रहा है, रुला रहा है।
जी जी धुएँ से। जी जी बिल्कुल परेशान कर रहा है परेशान।
अच्छा, धुआं ज्यादा रुला रहा है या जो दिल्ली की ठंड है वो ज्यादा रुला रही है?
नहीं अभी तो फ़िलहाल धुआँ ही रुला दिया मुझे।
अच्छा, धुआं रुला दिया। कैसी ठंड पड़ रही है?
ठंड भी तो बहुत ज़्यादा ही पड़ रही है जान लीजिए।
हाँ
ऐसे में जो लोग नए आए हैं अभी दिल्ली, जो दिल्ली की ठंड के बारे में नहीं जानते हैं, उनके लिए काफ़ी परेशानी का सबब बन गया है दिल्ली की ठंड।
हाँ हाँ हाँ
और ऐसे में हम लोगों के लिए नए नए कपड़े खरीदने पड़ रहे हैं, बाज़ारों से जाके ख़रीदारी करनी पड़ रही है, तो ये सब दिक्कतों का सामना है।
हाँ। अच्छा, स्टूडेंट हैं आप, स्टूडेंट हैं तो पढ़ाई में कितनी दिक्कत हो रही है, जाने आने में, पेन से लिखने में कितनी दिक्कत?
तो जी हाथ तो बिल्कुल उठ ही नहीं रहा है जान लीजिए, काम नहीं कर रहा है एक तरीके से कह सकते हैं।
हाँ, तो ऐसे में क्या उम्मीद करेंगे, कैसे बचाव होगा इस ठंड से?
जी मुझे लगता है नगर निगम को कुछ करना चाहिए इसमें अलाव वगैरह की व्यवस्था करनी चाहिए जिससे स्टूडेंट्स और सभी नागरिक भी सुरक्षित रह सके ठंड से बच सकें।
ऐसी व्यवस्था अन्य राज्यों में भी होती है। आप कहाँ से हैं बेसिकली?
मैं यूपी से हूँ।
यूपी से हैं।
जी।
अच्छा, यूपी में अलाव की व्यवस्था प्रॉपर है?
हाँ जी बिल्कुल रहती है वहाँ पे गाँव में।
तो ऐसे में दिल्ली में नहीं है, राजधानी है, फिर भी नहीं मिल रही है।
जी नहीं अभी तक तो मुझे नहीं मिला। अब यहाँ के लोकल लोग जलाए हुए हैं ऐसे, नगर निगम द्वारा मुझे तो कहीं नहीं दिखा।
हाँ, कहीं नहीं दिख रहा है।
जी जी।
तो ऐसे में नगर निगम की एक कमी मानी जा सकती है।
जी बिल्कुल बहुत बड़ी खामी है ये।
हाँ, तो आपसे जानूंगी, आग सेक रहे हैं हाथ लगाकर, कैसी ठंड पड़ रही है इस बार दिल्ली?
जी।
ठंड तो बुरा लग रहा है और ठंड ऐसा है कि देख लिया आप सामने आग जला रहे हैं।
हाँ, कितने लोग यहाँ पर आ जाते हैं आग सेकने के?
जो भी राह राहों से गुजरता है जल रही है तो हाथ सेक लेते हैं।
तो कह रहे हैं नगर निगम तो आग दे ही नहीं रहा है, तो ऐसे में आप लोगों ने ही आग जला रखी है, खुद से बंदोबस्त कर रखा है।
हाँ तो हम लोग रेहड़ी पटरी वाले हैं आग जला के ही जीवन चलता है।
हाँ, ऐसे ही जीवन चल रहा है।
हाँ।
अच्छा, छत नहीं है, रेड़ी पटरी पे अपनी दुकानदारी चला रहे हैं, तो ऐसे में ठंड से कैसे बचाव?
बचाव हो जाता उतना नहीं सोचना है।
हाँ, मतलब काम करना है, सोचना नहीं है।
हाँ उतना नहीं सोचना।
अच्छा, आग जलती हुई देखी है तो इसलिए सेकने आ गए।
हाँ इसीलिए आ गए हम लोग तो वैसे उधर ठंड तो बहुत दिख रही है।
कितनी ठंड दिख रही है फिर भी कानों पे टोपा नहीं लगाए हो।
अरे तो उसको लगाए फैशन भी तो नहीं करना है।
अच्छा, फैशन भी करना है। अच्छा, फैशन करना है तो फिर ठंड से बचाव कैसे होगा?
उसको लगा अब ठंड से बचाओ अभी जाएँगे कंबल में लेट जाएँगे तो हो जाएगा ठंड से बचाओ।
तो स्टूडेंट है, पढ़ाई चल रही है, आग सेकने के लिए आगे आग दिख गई तो, अगर आग नहीं दिखती तो ठंड से कैसे बचाव?
तो अब क्या तब नहीं होता। तब हम लोग मान लेते कि ठंड है ही नहीं।
नहीं होता। मानने से ठंड हो जाएगी।
हाँ हम लोग यही मान लेते कि ठंड है ही नहीं।
अच्छा, साइंस वाले हो, साइंस वाले हो इसलिए मान रहे हो।
हाँ। हाँ मान लेते।
अच्छा ये बताओ कि यहाँ पर आग जलती हुई, क्योंकि नगर निगम जो है वो व्यवस्थाएं कराती है, अलाव जलवाती है, तो ऐसे में अलाव दिखे हैं कहीं?
नहीं अभी तक तो मुझे कहीं नहीं दिखे।
कहीं नहीं दिखे।
हाँ।
तो ऐसे में खामी मान रहे हैं केजरीवाल सरकार?
हाँ बिल्कुल मान रहे हैं।
तो नई नई सरकार बनी है, पहली बार ही खामियां दिखाई दे रही हैं।
अभी हम लोग भी नए नए ही आए हैं तो हम लोग को तो अभी दिख ही रही है।
तो अभी नई नई है तो कुछ नहीं दिख रहा है दिल्ली।
हाँ। नहीं कुछ नहीं दिख रहा है।
देखिए ठंड से बचाव के लिए जहां जनता अलाव की व्यवस्था को ढूंढती नजर आ रही है, तो ऐसे में जो रेड़ी पटरी वाले हैं वो अपने आप को बचाने के लिए खुद से अलाव जलाकर अपनी ठंड से बचाव के लिए लगे हुए हैं। अलाव की व्यवस्था नहीं कर रही है केजरीवाल सरकार, अभी अभी एमसीडी में आई है, क्या लग रहा है जनता का विकास करेगी?
हम्म। अरे क्या विकास करेगा ये खुद ही विकास नहीं कर पा रहा है।
हाँ, तो दिल्ली की ठंड में अलाव की व्यवस्था नहीं दी गई अभी, तो क्या लग रहा है देंगे नहीं देंगे?
कहीं भी नहीं दे रखा है। नहीं देने वाला है वो।
तो खुद से आग जला के अपने आप गुजारा करोगे?
हाँ पैसे लगाया है दो सौ रुपये लेके लकड़ी लेके आया हूँ मैं।
दो सौ रुपए की लकड़ी लेकर आए
ये लकड़ी दो सौ की लेके आया हूँ अब जला रखा हूँ।
तो ऐसे में ठंड के बचाव के लिए और लोगों को भी बचाव दे रहे हो,
और देखो कितने बंदे पब्लिक खड़ा है सबको बचा दे रहा हूँ।
तो रोज आग जलाते हो या आज ही आग जलाई है?
तीन रोज से जला रहा हूँ।
रोज जला रहे हैं।
तीन रोज से तीन रोज ठंड पड़ा
अच्छा दिल्ली की ठंड की बात करें तो इस बार ठंड ज्यादा पड़ रही है?
हाँ ज़्यादा पड़ रहा है हल्का ज़्यादा।
ज्यादा पड़ रहा है।
हाँ ज़्यादा है।
अच्छा क्या लग रहा है ये ठंड कम होगी या नहीं होगी?
आप ऊपर वाला जाने।
तेरह जनवरी तक तो कम नहीं होगी ठंडी ये।
अच्छा हर बार इतनी ही ठंड पड़ती है, तो अलाव की व्यवस्था जो दी जाती है क्या वो नहीं मिल रही है?
इससे ज़्यादा पड़ती है। नहीं मिलेगी मिलेगी ही नहीं कभी।
क्यों नहीं मिलेगी?
अब पूछो उनसे
अच्छा हर साल भी नहीं देते हैं?
नहीं।
नहीं देते हैं, मतलब दिल्ली की जनता के लिए कोई व्यवस्था नहीं।
ऊपर से चलान काट देते हैं पॉल्यूशन कर रहे हो आप लोग।
अच्छा ऐसे में ये बताइए, नई दिल्ली रेलवे स्टेशन बगल में ही है, तो यात्री ज़्यादा आते हैं, भीड़ भाड़ वाला इलाका है, ऐसे में अलाव की व्यवस्था तो ज़्यादा होनी चाहिए जो यात्री ठंड में आ रहे हैं।
होनी चाहिए लेकिन देते नहीं ना।
देख रहे हैं यहाँ पर जनता की जो मूलभूत सुविधाएं हैं वही उनको नहीं मिल रही हैं। ठंड में बचाव के लिए उनके लिए अलाव उपलब्ध नहीं कराए गए हैं। नगर निगम की सबसे बड़ी खामी यहाँ पर नजर आ रही है कि आखिर अलाव कब जलेंगे, जनता ये सवाल कर रही है और अलाव नहीं जलते हैं तो दिल्ली नगर निगम की सबसे बड़ी खामी यही होने वाली है। अच्छा दिल्ली में कितनी ठंड का एहसास?
बहुत ज़्यादा, दो दिन से तो बहुत ज़्यादा ठंड हो रही है और आज तो ये लगा लो सूरज भी कम से कम एक से डेढ़ बजे निकला है यहाँ पे।
तो ऐसे में ठंड से बचाव के लिए अलाव की व्यवस्था नहीं,
बिल्कुल नहीं है। पुलिस वाला आते मना करते हैं कि पॉल्यूशन हो रहा है, ये हो रहा है, गंदगी होती है, पॉल्यूशन की बहुत ज़्यादा यहाँ पे वो दिक्कत है, मना करते हैं पुलिस वाले।
तो ऐसे में सवाल जनता कर रही है कि आखिर अलाव कब जलेंगे, तो ऐसे में क्या लग रहा है अलाव जलेंगे दिल्ली में?
सरकार की तरफ से तो मना है बिल्कुल भी अलाव जलाने की नहीं कि पॉल्यूशन होता है, और मना करते हैं पुलिस वाले जलाने के लिए।
तो ऐसे में ठंड से बचाव कैसे होगा?
ठंड से बचाव ऐसा होगा कि सरकार को जगह जगह गरीबों को कंबल बांटने बांटने चाहिए, टोपा देना चाहिए और जो सड़क पे लोग सो रहे हैं उनके लिए क्या नाम है, जो बेघरों का आश्रम जो बनाते थे वो बनानी चाहिए, रेन बसेरा बनानी चाहिए।
तो ऐसे में ठंड से बचाव के केवल यही उपाय हैं, अलाव जलाने का उपाय नहीं।
अलाव जलाने का उपाय भी हो सकता है अगर सरकार चाहे तो।
तो ऐसे में जो खुद से आग जला रहे हैं, वो खुद से अलाव जला रहे हैं, तो उसमें लकड़ी का खर्चा और पॉल्यूशन तो तब भी हो रहा है।
जी हो रहा है बिल्कुल।
दिल्ली में हमने नई दिल्ली रेलवे स्टेशन के पास जाकर दौरा किया, जहां पर हमें अलाव की व्यवस्था कहीं पर नजर नहीं आई। ऐसे में जानकारी मिली कि प्रदूषण के कारण यह अलाव की व्यवस्था नगर निगम द्वारा नहीं की गई है। तो वहीं कुछ जनता शिकायत करते हुए ये भी पूछ रही है कि आखिर दिल्ली में अलाव कब जलेंगे। तो जनता के इस सवाल का जवाब आखिर कब मिलेगा, दिल्ली में आखिर अलाव कब जलेंगे, जलेंगे या नहीं जलेंगे, ऐसे में प्रदूषण पर किस तरह से नियंत्रण पाया जाएगा और ठंड से बचाव किस तरह हो पाएगा। ऐसी तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिएगा The News15 के साथ। मैं अंजलि राठौर, कैमरा पर्सन मिथिलेश के साथ। शुक्रिया।